हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Nursing ki Duniya में। तो साथियों, आज की जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव रहने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं बिहार तकनीकी सेवा आयोग यानी कि बीटीएससी ने एएनएम के रिगार्डिंग जो परीक्षा का यहाँ पे इंफॉर्मेशन जारी किया था, ठीक है, परीक्षा का फुल इंफॉर्मेशन वो आज के वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं वो कितने चरण में होगी, यानी कि बीटीएससी का पूरा एकदम न्यू नोटिस के न्यू नोटिस को जो है एनालिसिस करके पूरा जो है आप लोग के सामने ये वीडियो आ रही है। तो इस वीडियो में बात करते हैं परीक्षा Pattern क्या रहने वाली है, कितने टाइप से परीक्षा होगी, क्या इसमें निगेटिव मार्किंग रहेगा या नहीं रहेगा, चयन प्रक्रिया क्या रहेगा, कितना इसका कट ऑफ जाएगा। तो फुल वीडियो जो है फुल इन्फॉर्मेशन के साथ आया है, वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक बने रहें। तो चलते हैं हम साथियों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इन्फॉर्मेशन को। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि मेरे द्वारा दिया गया हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन बिना किसी देरी के सबसे पहले आप तक पहुंचोगे। साथियों, तो समय को ना गवाते हुए चलते हैं इन्फॉर्मेशन की तरफ और देखते हैं एग्जाम Pattern सबसे पहले क्या कुछ रहने वाली है। तो साथियों, जैसा कि हम सभी बात कर रहे हैं एएनएम 10709 का, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे लिखने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, आप लोग जो है यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एग्जाम Pattern एएनएम 10709 का जो है एग्जाम Pattern, ठीक है, एग्जाम Pattern. तो एग्जाम Pattern की जैसे ही हम बात करते हैं तो उसमें पहला क्वेश्चन ये आता है कि कितने नंबर का होगा। तो सबसे पहले जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये जो एग्जाम है ये 100 नंबर का रहने वाला है। अब बात ये आती है कि ये सीबीटी पेपर होगा या फिर जैसा कि यहाँ पे नोटिफिकेशन में दिया गया था लिखित परीक्षा, ठीक है, लिखित परीक्षा। तो गाइस ज़्यादा चांस है आप लोग का सीबीटी परीक्षा का ही, ठीक है। वहाँ पे जो है एडवर्टाइजमेंट जो जारी किया गया था उसमें साफ-साफ लिखा था लिखित परीक्षा, लेकिन ज़्यादा चांस जो है सीबीटी ही होने का, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसमें से जो है यहाँ पे दो टाइप, जैसे कि टेक्निकल और नॉन टेक्निकल, ठीक है, टेक्निकल और नॉन टेक्निकल। जैसा कि टेक्निकल से साफ-साफ यहाँ पे प्रतीत ये होता है, टेक्निकल का मतलब आप लोग जानते हो जैसे कि आपका एएनएम है, ठीक है। तो एएनएम दो साल का होता है, फर्स्ट ईयर एंड यहाँ पे सेकेंड ईयर, ठीक है। तो दोनों से मिला के जो क्वेश्चन आएंगे उसे हम टेक्निकल कहेंगे। एंड यहाँ पे इसके अलावा जो है बीटीएससी यहाँ पे पूछती है, जैसे कि जीके जीएस, जीके और जीएस, ठीक है। काफ़ी कैंडिडेट का यहाँ पे कमेंट्स ये भी आया था कि मैथ भी आएगा क्या, तो मैथ रीजनिंग वगैरह जो है ये आता है, लेकिन वो जो आता है जैसा कि आप सभी अट्ठासी तिरपन का इससे पहले देखे होंगे, जो संविदा कर्मी संविदा पे जो आया था उसमें जो है यहाँ पे मैथ रीजनिंग वगैरह भी आता है, लेकिन बीटीएससी जो बहाली निकालती है उसमें बस जीके जीएस आएगा, ठीक है। तो ये देख लिया आप लोग। अब जो है एएनएम का यहाँ पे निगेटिव मार्किंग रहेगा या नहीं, तो फिलहाल साथियों यहाँ पे जो है निगेटिव मार्किंग की बात तो है कि आप अगर एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन अगर आप गलती करते हो तो 0.25 मार्क्स आपके सही में से काट लिए जाएंगे, यानी कि चार क्वेश्चन अगर आप गलत करते हो तो आपके एक नंबर यहाँ पे साफ जो सही है उसमें से काट लिए जाएंगे। तो आप लोग इस बातों का ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब जो है यहाँ पे इसका बात कर लेते हैं कि एएनएम में, एएनएम में अगर किसी का मार्क्स जो है आप लोगों को पचहत्तर आया है, ठीक है, सीबीटी के का जो है मार्क्स पचहत्तर आया है, एंड अगर आप एएनएम के साथ जीएनएम भी करे हो तो आप लोग को पता है जैसा कि साथियों कि यहाँ पर जो है आप लोगों का एक्सपीरियंस, अगर आप लोग एक्सपीरियंस की बात कर लेते हैं तो ज़्यादातर 25 नंबर एक्सपीरियंस का दिया जाएगा, यानी कि एक साल अगर संविदा पे आप काम किए हो तो 5 नंबर। जैसे कि ये सब जो है आप लोग को पिछले वीडियो के माध्यम से भी मैं बता चुकी हूँ, तो आप सभी को इसके रिगार्डिंग तो नॉलेज होगा ही। ज़्यादा अगर अधिकतम आप 5 साल काम करते हो तो भी आपको 25 नंबर मिलेगा, और अगर आप 7 साल काम करते हो तो भी आपको 25 नंबर ही मिलेगा, ठीक है। तो इसमें ये मायने नहीं रखता है कि आप 5 साल दो 7 साल दो, जो आपका एक्सपीरियंस रहेगा वही आपको वहाँ पे मांगा जाएगा। अब यहाँ पे चयन प्रक्रिया जो है, चयन प्रक्रिया की बात कर लेते हैं। तो जैसा एग्जाम में आपको 60 नंबर, साठ, सिक्सटी परसेंट यहाँ पे प्राप्त हुआ, ठीक है। यहाँ पे कितना भी परसेंट आपका आया उससे आपको क्या करना है, जीरो पॉइंट सिक्स है यहाँ पे, जीरो पॉइंट सिक्स है यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे आप सभी को जो है साफ साफ पता चल गया है, इससे जो है आपको क्या करना है, गुना करना है, ठीक है। जैसे कि अगर 80 नंबर प्राप्त हुआ है तो 0.6 से अगर गुना करते हैं तो कितना आया आपका, 48 आया, ठीक है, 48 आया। तो 48 अंक जो है यहाँ पे आपको आया। अब इसमें जो है आप अपना एक्सपीरियंस जोड़ लीजिए, ठीक है। अधिकतम अगर हम 25 अंक जोड़ लेते हैं तो इस प्रकार देख लीजिए, अधिकतम अगर यहाँ पे 25 अंक जोड़ने के बाद 73, यानी कि इस प्रकार आपका 73 मार्क्स यहाँ पे प्राप्त हुए, टोटल 73। इसके साथ अगर आप एएनएम पास आउट हो तो उसका भी, एएनएम के बाद अगर आप जीएनएम पास आउट हो तो उसका भी मिलेगा आपको हायर एजुकेशन के लिए। एंड अगर आप बीएससी नर्सिंग कर रखे हो तो उसका भी मिलेगा। तो ये सब आप लोग अपना जोड़ लीजिए। अब इसका जो है चयन प्रक्रिया किस प्रकार होगा, यानी कि आपका जो है जैसे 73 नंबर आया है, फॉर्म जो है पचास हज़ार, पचास हज़ार लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया है, लेकिन यहाँ पे सीट कितना है 10,709, ठीक है। तो इस प्रकार जो है 10,709, तो चयन प्रक्रिया इसकी क्या रहेगी, तो सबसे पहले जो है जो बच्चों ने यहाँ पे जिस भी कैंडिडेट ने 98, 90, 89 यानी कि अपर से अपर से लोअर की तरफ आएंगे, यानी कि ऊपर से नीचे की तरफ जितना हाई से लो वाले हैं तो हाई से यहाँ पे कैंडिडेट को चूज़ किया जाएगा, ठीक है, 98, 90, 89 इस प्रकार। और जैसे ही 73 पे आता है नंबर, अगर इसी कैंडिडेट में से 90, 98 वाले में अगर 10,000 पुर जाता है तो आप लोग का जो है 73 को यहाँ पे साफ-साफ रिजेक्ट कर दिया जाएगा, यानी कि उनको काउंसलिंग में यहाँ पे नहीं बुलाया जाएगा। तो ये देख लिए आप लोग। तो इसी प्रकार जो है इसका यहाँ पे ये रहने वाला है। अब आप लोग के मन में अगर इसके रिगार्डिंग और भी कोई डाउट हो तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड हमारे टेलीग्राम चैनल गाइस Nursing ki duniya, ठीक है, Nursing ki duniya, आप वहाँ पे भी ज्वाइन करके इसके रिगार्डिंग कुछ भी डाउट क्लियर कर सकते हो। तो अगर इसके रिगार्डिंग कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लेना, I am sure अवश्य इसका रिप्लाई दूंगी। तो कैसी लगी इन्फॉर्मेशन, I am sure कि इस इन्फॉर्मेशन से आप संतुष्ट होंगे। तो वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल पे पहली बार होंगे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करेंगे। तो मिलते हैं हम साथियों next informative and authentic video के साथ, तब तक के लिए चैनल पर बने रहें। बाय बाय, टेक केयर साथियों।